नमस्कार, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि राष्ट्रीय पोषण माह जो चल रहा है उसका सर्टिफिकेट आपको किस प्रकार से डाउनलोड करना है, जिसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूं कि आपको कहां से लिंक मिलेगा जिससे कि आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। और ये सर्टिफिकेट आपको क्यों डाउनलोड करना है, जैसे कि ये सर्टिफिकेट एक प्रमाण है जिस जैसे कि पता चलेगा कि हमने इस राष्ट्रीय पोषण माह कार्यक्रम में अपना योगदान दिया है। इसके लिए आपको ये सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लेना चाहिए। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस प्रकार से इस सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे और जो देखिए आपको नाम अपना लिखना है वो किस प्रकार से नाम लिखेंगे, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो ये पेज है व्हाट्सअप पेज, इस पे यू रिपोर्ट इंडिया का ये व्हाट्सअप पेज है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा। वहाँ से जाके आप इस लिंक पे क्लिक करके जो ये यू रिपोर्ट इंडिया का व्हाट्सअप पेज है इस पे आप लोग ज्वाइन हो जाएंगे। और ज्वाइन होने के बाद इसमें आपसे एक क्विज प्रतियोगिता कराया जाएगा, जिस प्रतियोगिता में आपको राष्ट्रीय पोषण माह अभियान के तहत आपने जो जो कार्य किए हैं उन्हीं के तहत आपको कुछ क्वेश्चन किए जाएंगे और उन क्वेश्चन का आपको आंसर सही सही देना है, जिससे कि आप सभी क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं उसके बाद ही आप लोग सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आप सभी को एक प्रतियोगिता के बारे में बताया था जो कि विश्व स्तनपान सप्ताह प्रतियोगिता जब मनाया गया था उसमें आपको मैंने बताया था कि जो सर्टिफिकेट है उसको किस प्रकार से डाउनलोड करना है। तो जो लोगों ने उस बार सर्टिफिकेट डाउनलोड किया है विश्व स्तनपान सप्ताह का, उनको इस लिंक पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपने व्हाट्सएप में सर्च करेंगे यू रिपोर्ट इंडिया, तो उनके व्हाट्सएप में ये लिंक पड़ा होगा। आपको क्या करना है, कैसे आपको डाउनलोड करना है, आपको सारी जानकारी बताऊंगा। और जिन लोगों ने अभी तक किसी भी क्विज़ प्रतियोगिता में भाग नहीं लिया है तो मैं उनको एक लिंक दूंगा जिससे जिस लिंक पे क्लिक करके वो अपना सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। और देखिए आप लोग अगर एक बार इस लिंक पे क्लिक करके सर्टिफिकेट प्राप्त कर लेते हैं तो आगे आने वाले कोई भी क्विज़ प्रतियोगिता है उसके लिए आपको इस लिंक पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए जो क्विज़ प्रतियोगिता है उसको कि, किस प्रकार से हमको स्टार्ट करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें कि टाइप ए मैसेज है। उसमें यू रिपोर्ट इंडिया पे जैसे ही आप लोग उस पेज पे जाएंगे आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने पी क्विज़ लिख के आ, सेंड किया है। तो आपको भी क्या करना है, पी क्विज लिख के सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे तो जो क्विज प्रतियोगिता चल रहा होगा उसका यहाँ पे उसके लिए मैसेज आएगा। तो जैसे कि अभी क्विज प्रतियोगिता चल रहा है राष्ट्रीय पोषण माह का, तो यहाँ पे देखिए जैसे ही पी क्विज लिख के सेंड करेंगे तो उधर से एक मैसेज आएगा, नमस्कार, बिहार सरकार 1 से 30 सितंबर 2021 तक poshan maah मना रही है। हम चाहते हैं कि poshan maah पर संदेश अधिक से अधिक लोग लोगों तक पहुंचे। सही पोषण देश रोशन। क्विज में भाग लेने के लिए एक टाइप करें। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो टाइप ए मैसेज का ऑप्शन है इसमें आपको एक टाइप कर देना है। एक जैसे ही टाइप करेंगे तो आप इस क्विज प्रतियोगिता में शामिल हो जाएंगे। तो देखिए जैसे ही मैंने एक टाइप किया यहाँ पे क्वेश्चन आने शुरू हो गए हैं। और मैं आपको बता दूं कि जो नए लोग ज्वाइन होंगे इस व्हाट्सएप पेज पे, तो वो लोग अगर एक टाइप करते हैं उसके बाद उनके व्हाट्सएप पे पहले मैसेज नहीं आएगा, पहले आपसे पूछेगा कि आपका एज कितना है, तो आप लोग अपना एज वहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद आपसे पूछेगा कि आप किस ज़िले से हैं, तो वहाँ पे आपको ज़िला भी अपना सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद ही आप यहाँ से क्वेश्चन आंसर स्टार्ट कर सकते हैं। तो जो लोग पहले से जुड़े हैं व्हाट्सएप पे उनके लिए सिर्फ एक टाइप कर देना है। एक टाइप करने के बाद यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ गया है कि अन्नप्राशन दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है माताओं को उपहार में कटोरा और चम्मच देना। दूसरा ऑप्शन है पूरक आहार के महत्व पर परिवार के सदस्यों और समुदाय को सूचित करना, और सातवें महीने में और सातवें महीने से पूरक आहार शुरू करने हेतु संदेश देना। और तीसरा ऑप्शन पूछ रहा है कि मालूम नहीं। तो आपको इसमें से क्या करना है, जो सेकंड वाला ऑप्शन है आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे उधर से मैसेज आएगा कि आपका जो आंसर है वो सही है। उसके बाद फिर अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और आप सभी लोगों ने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो लोग भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लें, ताकि इसी प्रकार से जो भी नए नए नोटिफिकेशन है आपको समय पर मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अग, अगला क्वेश्चन है, यदि बच्चे को सिर्फ स्तनपान अथवा ऊपरी आहार नहीं कराया जाता है तो कौन जिम्मेदार होगा। देखिए यहाँ पे जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो राष्ट्रीय पोषण माह यानी कि जो प्रतियोगिता चल रहा है उसी के तहत आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
तो इसमें आपको जो ऑप्शन सही लगता है, जैसे कि इसमें कौन जिम्मेवार होगा, ऑप्शन दिया गया है केवल माँ, और दूसरा ऑप्शन है माँ एवं परिवार के अन्य सभी वयस्क सदस्य। तो आपको क्या करना है, इसमें से देख लेना है कि कौन सा सही आंसर है। यहाँ पे जो दो नंबर है वो सही आंसर है, तो आपको दो लिख के सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे, देखिए उधर से फिर रिप्लाई आएगा कि आपका जवाब सही है। फिर आपसे तीसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा, आंगनवाड़ी केंद्रों पर आयोजित होने वाले गोद भराई दिवस आयोजन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो आपके केंद्र पर जो गोद भराई दिवस का आयोजन किया जाता है उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो आप लोग इस क्विज प्रतियोगिता में ज़रूर भाग लीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका जो आ, poshan abhiyan के तहत जो भी जानकारी है, नॉलेज है, आपको यहाँ से टेस्ट के तौर पे पूछा जाएगा, जिससे कि आपकी और भी जानकारी बढ़ने वाली है। तो आप लोग यहाँ से क्या कीजिएगा, सभी ऑप्शन को रीड कर लीजिएगा। समय रहेगा आपके पास, जब तक आप किसी भी चीज़ का रिप्लाई नहीं करते हैं तब तक उधर से नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो जैसे कि इस गोद भराई दिवस का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आपको इसमें से सेलेक्ट करना है कि जो गर्भवती महिला के परिवार एवं समुदाय में गर्भावस्था में अपनाए जाने वाले देखभाल तथा गर्भवती को खिलाए जाने वाले पौष्टिक आहार एवं अन्य सभी बातों की जानकारी प्रदान करना। तो इसका मुख्य उद्देश्य यही है, जो कि चार नंबर ऑप्शन में दिया गया है। तो आपको चार सेलेक्ट करके सेंड कर देना है। फिर उसके बाद सही का रिप्लाई आ गया है। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें कि गर्भवती महिला को किस तिमाही में कैल्शियम की गोली खाना शुरू करना चाहिए। तो इसका ऑप्शन है सेकंड, यानी दूसरी तिमाही से उस गर्भवती महिला को कैल्शियम की गोली खाना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो दो लिख के सेंड कर देंगे। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, रक्त अल्पता अनीमिया का कौन सा लक्षण है? तो जो अनीमिया है उसका लक्षण क्या है, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, सांस फूलना, घबराहट होना, थकावट होना, उपरोक्त सभी। तो अनीमिया का जो लक्षण है वो सभी लक्षण जो दिए गए हैं, यानी कि उपरोक्त सभी आपको सिलेक्ट करना है। चार नंबर सेलेक्ट करके सेंड कर देना है। रिप्लाई आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, रक्त अल्पता एनीमिया का मुख्य कारण क्या है? तो यहाँ पे मुख्य कारण पूछ रहा है, जो कि यहाँ पे मुख्य कारण है लौह तत्व आयरन की कमी। तो आपको तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करके सेंड कर देना है।
सेंड करने के बाद फिर से मैसेज आएगा, फिर आपको अगला क्वेश्चन आएगा, क्या स्तनपान वाले छः माह तक के बच्चों को गर्मी में स्तनपान के अलावा पानी की ज़रूरत होती है? तो देखिए, जो छः माह से छः माह के तक के जो बच्चे हैं उनको सिर्फ स्तनपान ही कराना है, पानी भी नहीं देना है। तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है छः माह तक जो बच्चा होता है। तो उसके लिए आपको सिलेक्ट करना है दो नंबर ऑप्शन, जो कि दूसरा ऑप्शन सही है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, बच्चों की वृद्धि निगरानी का महत्व क्या है? तो जो बच्चों की आप लोग ग्रोथ मॉनिटरिंग करते हैं उसका जो महत्व है उसके बारे में यहाँ पे पूछ रहा है। तो शारीरिक, मानसिक और विकास समझने में, सिर्फ शारीरिक विकास समझने में और यह महत्वपूर्ण नहीं है। तो पहला ऑप्शन है जो कि सही है, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करके सेंड कर देना है। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेगा, यदि घर में पौष्टिक आहार की कमी हो तो इसका दुष्प्रभाव किस पर ज़्यादा पड़ता है? पहला ऑप्शन है घर के पुरुष सदस्यों पर, दूसरा ऑप्शन है घर के महिला सदस्यों पर, तीसरा ऑप्शन है नवजात शिशुओं पर, चौथा ऑप्शन है घर के सभी सदस्यों पर। तो पौष्टिक आहार की कमी ज़्यादातर महिलाओं महिलाओं पर इसकी दुष्प्रभाव पड़ता है। इसके लिए आपको दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करके सेंड कर देना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, क्या गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिला कोविड नाइन्टीन का टीका लगवा सकती है? तो इसका ऑप्शन होगा कि जी हाँ, कोविड नाइन्टीन का टीका चाहे वो गर्भवती हो या फिर स्तनपान कराने वाली महिला हो, कोविड नाइन्टीन का टीका लगवा सकती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, हाँ वाले पे हाँ का ऑप्शन सिलेक्ट करना है, यानी एक नंबर सिलेक्ट करना है और यहाँ पे सेंड कर देना है। जैसे ही सेंड करेंगे तो आपका जवाब सही है और यहाँ पे आपका क्वेश्चन ख़त्म होता है। मैसेज भी आएगा कि आपने प्रश्नोत्तरी पूरी कर ली है, बधाई हो, आपका स्कोर 10 में 10 है, अर्थात 100% आपने सही जवाब दिया है। अब पूछ रहे हैं प्रमाण पत्र डाउनलोड करने के लिए डी दबाएं और इसको दूसरे के दूसरों के साथ संदेश साझा करें। तो जैसे कि राष्ट्रीय पोषण माह के तहत जो लोग भी कार्यरत हैं, चाहे वो आंगनबाड़ी सेविका हो, सहायिका हो या फिर आशा हो या फिर ए एन एम हो, चाहे जो भी लोग हों इस कार्यक्रम में शामिल हैं, उन सभी लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी अपना इस प्रकार से सर्टिफिकेट प्राप्त कर पाएँ। तो सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो कैपिटल का कैपिटल लेटर में डी है उसको यहाँ पे लिखना है और सेंड कर देना है। सेंड करते ही देखिए यहाँ पे सर्टिफिकेट आ चुका है। इस सर्टिफिकेट पे नाम लिखने के लिए आपको क्या करना है, अपने यहाँ पे बता रहे अपने फ़ोन पे फ़ोटोज़ गैलरी खोलें और अपना प्रमाण पत्र खोलें। यानी कि आपको गैलरी में चले जाना है। गैलरी में जाने के बाद इस प्रमाण पत्र को ओपन करना है और उसमें एडिट का ऑप्शन है, जिसमें कि एडिट वाले ऑप्शन पे आप सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं आपको करके दिखा दे रहा हूँ।
तो देखिए यहाँ पे हमने गैलरी में जाके इस सर्टिफिकेट को ओपन किए हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे एडिट का ऑप्शन है। एडिट के ऑप्शन वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखने का ऑप्शन आएगा। यहाँ से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करके यहाँ से आपका जो भी नाम है आप यहाँ पे हिंदी में और इंग्लिश में भी नाम लिख सकते हैं। और देखिए नाम लिखने के बाद यहाँ पे आपको कलर भी मिलेगा। जिस कलर में अपना नाम लिखना चाहेंगे उस कलर में यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। तो देख सकते हैं इस पे हमने अब इनका नाम लिख दिया है। नाम लिखने के बाद आपको क्या करना है, इस सर्टिफिकेट को अपने गैलरी में सेव कर लेना है। तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको राष्ट्रीय पोषण माह के तहत जो सर्टिफिकेट प्राप्त करना है, डाउनलोड करना है, इसके बारे में क्लियर जानकारी आपको दे दिया है। वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।